मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो? तो आज हम पोएम पढ़ेंगे the dust of snow. Dust of snow, dust का मतलब होता है धूल, ऑफ स्नो का मतलब होता है बर्फ़ की। बर्फ़ की धूल के बारे में जानकारी लेंगे। ये पोएम क्लास टेंथ की है और इस पोएम से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी आते हैं और पैसेज बेस्ड क्वेश्चंस भी आते हैं। तो इस पोएम के बारे में अच्छे तरीके से जानकारी लेना बहुत ज़रूरी है। तो सबसे पहले पढ़ेंगे अबाउट the poem. Poet इसके हैं robert frost और इस पोएम के बारे में देखते हैं। The poem the dust of snow by Robert Frost Frost is a simple and short poem yet with a deeper and larger meaning. ये dust of snow छोटी सी और साधारण कविता है, लेकिन इसका डीपर, डीपर का मतलब बहुत गहराई से, लार्ज का मतलब बड़ा, मीनिंग का मतलब मतलब है। The poet explains, कवि है जो एक्सप्लेन करता है how an act as petty as experiencing snow on his body can brighten one's day up. कैसे एक व्यक्ति का जो वो एक्सप्लेन करते हैं, कवि कहते हैं, कहते हैं कैसे एक व्यक्ति का जो कार्य है उसके, उसके कार्य में बदलाव आ जाता है, उसके अनुभव में बदलाव आ जाता है, एक्सपीरियंस में। स्नो ऑन his body, जब किसी के ऊपर बर्फ़ के कण पड़ते हैं, can brighten one's day up, जिनसे दिन बदल जाता है। The message of the poem is put, uh, into words. The message इस कविता का जो मतलब है या जिस कविता का जो संदेश है of the poem is put into words by Robert Frost, Robert Frost के द्वारा बोली गई है। Always always a larger significance, इसका हमेशा हमेशा एक बहुत बड़ा महत्व, सिग्निफिकेंस का मतलब क्या होता है? महत्व, बहुत बड़ा महत्व है। पोएम के बारे में पढ़ लेते हैं। The way of a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree. कहते हैं ना, the way of crow, जिस तरीके से क्रो, क्रो माने होता है कौवा, वे का मतलब होता है रास्ता। जिस तरीके से कौवे ने, आ, जिस रास्ते का उपयोग किया है, किस लिए, shook down on me, shook का मतलब होता है हिला देना, डाउन ऑन मी मेरे ऊपर, the dust of snow जो बर्फ के कण हैं उसने मेरे ऊपर हिला दिए हैं। From a hemlock tree, hemlock का मतलब होता है धतूरा, धतूरे का जो पेड़ होता है उसको हेमलॉक कहा जाता है। तो हेमलॉक जो ट्री है यानी हेमलॉक का जो पेड़ है उसके बारे में बात कर रहे हैं कि हेमलॉक ट्री जो है उसका, उसको, उसके ऊपर वो बैठा हुआ था और जब वो कभी उसके नीचे खड़ा था तो उसके ऊपर उन्होंने कौए ने जो बर्फ़ के कण हैं वो डाल दिए। Has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had ruined. कहते हैं कवि जो था उसकी he has given my heart, उसने मेरे हृदय के जो मूड था, मूड का मतलब जो उसके हाव भाव थे वो बदल गए। बदल इसलिए गए क्योंकि पहले से कवि थोड़ा सा दुखी था और जैसे ही उसके ऊपर ये dust of snow के पार्टिकल्स पड़े उसका मूड और ज़्यादा दुखी हो गया, जिससे दुखी होने के बाद एंड सेव्ड सम पार्ट, और पूरा जो दिन था पूरा दिन कैसा हो गया, of a day I had ruined, मेरा जो पूरा दिन था वो नष्ट हो गया। कैसा हो गया? नष्ट हो गया। कहने का मतलब शेष भाग जो हमारे दिन का पूरा था वह भी दुख में हो गया। Of a day I had ruined. अब इसमें कुछ वर्ड मीनिंग्स हैं जो महत्वपूर्ण है, मैं आपको बता देता हूँ, जिनको आपको तैयार करना जरूरी है। जैसे महत्वपूर्ण है वे, वे का मतलब तरीका या रास्ता, क्रो, क्रो का मतलब कौवा, हैज़ गिवन प्रदान कर देना या दे देना, my heart मेरा हृदय, चेंज का मतलब परिवर्तन, मूड का मतलब जस्ट मिनट, हाँ मूड, मूड का मतलब स्टेट ऑफ माइंड यानी मनोदशा, सेव्ड, सेव्ड का मतलब होता है बचाया, स्केप्ड का मतलब भी होता है बचना। फिर र्यूड है एक वर्ड नीचे, कौन सा? र्यूड। र्यूड का मतलब होता है नष्ट कर देना या दुखी रहना। ठीक है, आगे हम चलते हैं, इसके सेंट्रल आइडिया पढ़ते हैं। इसके सेंट्रल आइडिया देखते हैं। सेंट्रल आइडिया में लिखा है the poem expresses the significance of a small things in changing one's attitude. कहते हैं the poem एक कविता एक्सप्रेस जो दर्शाती है द सिग्निफिकेंस एक महत्व ऑफ अ स्मॉल थिंग्स यानी छोटी चीज़ों का, इन चेंजिंग जो बदलाव कर देती हैं, किसमें बदलाव कर देती हैं, वंस एटीट्यूड किसी के बर्ताव में। एटीट्यूड का मतलब क्या होता है, बर्ताव में। The poet appreciates the beauty of the snow flakes, कहते हैं ना the poet जो कवि है, अप्रिसिएट का मतलब होता है किसी का आ, आ, किसी की आ, किसी की तारीफ करना, ऑफ अ ब्यूटी यानी सुंदरता, ऑफ द स्नो फ्लैक्स जो स्नो की फ्लैक्स गिर रही थी यानी जो उसके पार्टिकल्स गिर रहे थे, विच चेंज जिन्होंने बदल दिया हिज मूड उसके बर्ताव को, एंड सेव्ड, सेव्ड और बचाया मैनी प्रीसियस मोमेंट्स बहुत सारे बहुमूल्य, प्रीसियस का मतलब क्या होता है बहुमूल्य, मोमेंट्स का मतलब क्षण, फ्रॉम बीइंग वेस्टेड अवे जो आगे खराब हो जाते, वेस्ट का मतलब क्या होता है खराब होना, away. This the crow shakes off the snow, shake का मतलब हिलाना, द कौवे ने जब सेक का मतलब हिलाया, ऑफ द स्नो यानी बर्फ को, डस्ट फ्रॉम the hemlock tree, कहाँ से? हेमलॉक ट्री से, यानी धतूरे के पेड़ से। The same same way one can shake off the sadness from one's heart, और ऐसे ही इसी तरीके से, वे का मतलब तरीका या रास्ता, इसी रास्ते से वन कैन शेक, कोई भी व्यक्ति जो है वो क्या करता है, हिला सकता है, ख़त्म कर सकता है, ऑफ the sadness, अपने दुख को, फ्रॉम वंस हार्ट, अपने हृदय से। फिर आगे देखते हैं इसके एमसीक्यूज़ के बारे में देखेंगे। एमसीक्यूज़ में कौन-कौन से एमसीक्यूज़ इसमें दिए हुए हैं, एमसीक्यूज़ को देखेंगे और एमसीक्यूज़ को सॉल्व करेंगे। पहला एमसीक्यू है who shook down the hemlock tree. Who माने कौन, शूक डाउन का मतलब हिला दिया, the hemlock tree, hemlock tree को किसने हिला दिया था? इसमें क्रो है, कुक्कू है, मैना है, पैरट है। जैसे कि आपने पढ़ा है तो आप क्या करेंगे, क्रो पर टिक लगाएँगे। उसके बाद सेकंड है what fell on the poet, poet के ऊपर क्या गिरा? डस्ट ऑफ ट्री, पेड़ की धूल, dust of snow, इसमें आगे सोचने की जरूरत ही नहीं है, dust of snow आप लगा देंगे। In what mood was the poet earlier, poet का कैसा मूड था? इसमें कौन था? प्लीजेंट, हैप्पी, सैड। आप जानते हैं कि वो दुखी था, जैसा कि मैंने पोएम में बताया, आप सैड को सही कर देंगे। What was the effect of the of the fall of the dust of snow on the poet, जैसे ही dust of snow यानी जो पार्टिकल्स थे वो पोएट के ऊपर गिरे तो उसका इफेक्ट क्या हुआ, यानी उसका बर्ताव क्या हुआ, यानी उसके ऊपर प्रभाव क्या पड़ा। तो प्रभाव क्या पड़ा, change his mood, change his luck, change his job, change his colour. तो चेंज his mood. Five number देखेंगे, what was saved for the poet, what was saved for the poet, कवि के लिए क्या बचा था? बचा था crow, tree, snow, some part of the day. तो हम इसमें क्या कहेंगे, some part of the day. The poet says of a day I had rued, what is the meaning of rued. Rued का मतलब होता क्या है, यहाँ पर मीनिंग क्या बताई गई है रूड की। तो जैसे र्यूड होता है ना, वैसे तो र्यूड का मतलब होता है किसी चीज़ नफरत करना, लेकिन यहाँ पर जो पोएट के अकॉर्डिंग है वो क्या है, ध्यान से देखेंगे। रियोन्ड यानी नष्ट हो जाना, हेल्ड इन रिग्रेट यानी दुख से भर जाना, फिर है रियूल्ड और फिर है कंक्योर्ड। यहाँ पर हम सेकंड वाला जो है हेल्ड इन रिग्रेट उसको हम टिक करेंगे। सेवन नंबर है what is the rhyme scheme of the poem. Rhyme scheme का मतलब होता है जब पोएम हम पढ़ते हैं, फॉर एक सेकंड के लिए हम आपको बता दें, राइमिंग का मतलब ये होता है कि जो पोएम है वो किस राइम में चलती है। बहरहाल अभी मैं उसके बारे में डिस्कस नहीं करूँगा, मैं आपको ठीक बता देता हूँ। इस पोएम की राइम है A B A B C D C D. Eight number में चलेंगे तो एट नंबर में है name the poetic device used in the line and save some part. देखिए ऐसा है कि जब हम फिगर ऑफ स्पीच आपको समझाएंगे तो इसमें डिटेल के साथ आपको बताएंगे कि फिगर ऑफ स्पीच में कौन-कौन से फिगर ऑफ स्पीच होते हैं और किस तरीके से उनका उपयोग होता है। इसमें जो फिगर ऑफ स्पीच हुई है उसको हम कहते हैं एलिट्रेशन। कौन सी? एलिट्रेशन। नाइन नंबर में देखेंगे what does dust of snow represent. Dust of snow represent किसको करता है? तो यहाँ पर dust of snow represent करता है, एक तो है healing power of nature, particles of snow, cool weather, none of the none none of the above. इसमें पहला होगा healing power of nature, nature का, प्रकृति का क्या प्रभाव पड़ता है, तो इसमें हो जाएगा healing power of the nature. Tenth और लास्ट इसका नंबर देखेंगे, इसका लास्ट वाला, the crow and hemlock tree symbolize. कौवा और जो धतूरे का पेड़ है वो किस चीज़ को सिंबलाइज करते हैं? एक तो है सॉरो यानी दुख, हैप्पीनेस यानी खुशी, सेलिब्रेशन यानी मनोरंजन, डेथ यानी मृत्यु। तो इसमें according to the poem, poem के अकॉर्डिंग इसमें आंसर आपका होगा सारो। सारो का मतलब होता है दुख, दुख को रिप्रेजेंट करता है। होपफुली हमारा वीडियो अगर इतना आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जिनको इस पोएम के बारे में जानकारी ना हो उनको शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।